क्वेशन नमबर फाइव क्वेशन है अमिञ यानि धोनों का कि अमिद्र्भी विद्री। पाइवेशनलनी यानि यानि य्वेशनली थेल भॉस्क्त नाति considerable इन हम देंस ही। उहन में और र१ृरार über ् 195,000 यानि आमित ने 5,000 विड्रॉ किया तो रोहित ने 5,000 अदिशनली इन्वेस्ट कर दिया तो अगर हम यहां ध्यान से देखें तो पहले अगर हम अमित की बात करते हैं तो आमित ने इन्वेस्ट किया है रुपीज 20,000 फर्स्ट 3 मन्स के लिए हम कह सकते हैं आमितु इन्वेस्टमेंट ओके तो आमित्स इन्वेस्टमेंट्स आर एज फ़ॉलोज अब पहला उसने कितना इन्वेस्ट किया है रुपीज 20,000 फर्स्ट इन्वेस्टमेंट है उसका रुपीज 20,000 फॉर 3 मान्स अब 3 months बाद उसने 5,000 withdraw कर दिये, तब उसका investment हो गया 15,000 and rupees 15,000 for the remaining period, यानि कि 9 months के लिए अब दूसरा partner है रोहित, तो हम रोहित की बात करते हैं so, रोहित's investments are as follows अब रोहित ने भी पहले 3 months वही 20,000 invest किये, तो ये तो सेम है so, rupees 20,000 उसने invest किये for the first 3 months अब उसने additionally 5,000 और add कर दिये अब उसका investment हो गया rupees 25,000 for the remaining 9 months अब जब भी investment and period of investment अगर अलग-अलग होते हैं तब हम product ratio लेते हैं profit या loss share करने के लिए तो यहाँ पर हम profit sharing ratio देखिए कैसे दूनते हैं so, हम कह सकते हैं the profit sharing ratio is equal to अब इसका investment है 20,000 for 3 months तो यह हो जाएगा 20,000 into 3 and 15,000 for 9 months मतलब 15,000 को हम किस से multiply करेंगे 9 से is to अब हम बात करते हैं रोहित की रोहित का investment है rupees 20,000 तो इसका investment है 20,000 again for a period of 3 months so into 3 plus 25,000 for 9 months यानि की 25,000 into 9 तो अगर हम यह product लेते हैं तो यह हो जाता है 60,000 प्लस यह हो जाता है 135,000 is to again यह product अगर हम ले तो यह हो जाता है 60,000 plus 25 into 9 तो यह हो जाता है 225,000 इसका अगर हम total करते हैं तो यह आता है 195,000 is to और इसका अगर हम total करते हैं तो यह हो जाता है 285,000 तो अगर हम यह 30,000 is omit कर देते हैं और अगर हम 5 से इसको reduce करते हैं common factor 5 से तो हमें मिल जाता है 39 is to यह हो जाएगा 5 and then 7 39 is to 57 यह हमारा profit sharing ratio आ गया अब हम बात करते हैं total parts की तो टोटल पार्ट्स हुए पार्ट्स शेर इन प्रॉफिट तो अमित का तो शेर होगा इन प्रॉफिट अब अमित को कितने parts मिलेंगे 39 parts तो 39 out of टोटल पार्ट्स कितने है 96 इन्टू टोटल प्रॉफिट है 1, 2, 8, 0, 0 तो अगर हम इसको reduce करते हैं तो यह हो जाता है 3 into या 2 से ही reduce कर देते हैं तो 2 4s आ, 2 8s आ 2 6s आ, 2 4s आ, 0, 0 अगेन हम reduce करते हैं 8 into 6 8 into 8 रइधर reduce करते हैं तो यह हो जाता है 3 into 13 3 into 2 2 1s आ 2 400s आ तो finally 13 into 400 यह आपको amount मिलता है 5200 तो यह हमें मिल गया अमित का share अब हमें दूढना है रोहित का share अब second partner का share हम easily calculate कर सकते हैं हम कह सकते हैं रोहित's share in profit is equal to 12,800 यह था हमरा total profit उसमें से अमित का share हम less कर देते हैं यानि 5,200 तो यह जो difference आता है वो है 7,600 तो यह है अमित का share 5,200 और रोहित का share है रोपी 7,600 तो यहाद कीजिए हैं पर अमित ने invest किया था 20,000 और 3 months और उसने 5,000 विड्रॉव कर दिया तो इसका investment हो गया अब 15,000 और 9 months वैसे रोहित ने start किया था 20,000 और 3 months तो इसने अदिशनली 5,000 और किये तो उसका investment अब हो गया 25,000 और रिमेंग 9 months अब जब भी investment और प profit sharing ratio रोनते हैं तो profit sharing ratio था 20,000 इंटो 3 plus 15,000 इंटो 9 is to 20,000 इंटो 3 plus 25,000 इंटो 9 so profit sharing ratio मिल गया total parts मिल गये total profit आ गया और आखिर में अमित शेर और रोहित शेर हम easily calculate कर सकते हैं कर दो